सो ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बैग है, बैग को मैं साइड में रख देता हूँ। फिर से एक पॉलीथीन है, तो यहाँ से मैं इसको पॉलीथीन में से बाहर निकालता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि आपको इसे यूज कैसे करना है। सो दोस्तों, आपने वीडियो का टाइटल और थंबनेल सही देखा। जी हाँ, आज हम इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं डिजिटेक tripod की, जो कि मैंने ऑनलाइन परचेज किया है। तो मेरा आ चुका है, तो हम उसी के बारे में बात करेंगे और उसको ओपन करके दिखाएंगे और साथ ही उसके फीचर्स के बारे में बात करेंगे और मेरा कितने का पड़ा है सब कुछ आपको डिटेल्स में बताएंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है, लेकिन चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और पास में शो हो रहे बेल आइकन पर भी प्रेस कर देना, ताकि जब हम कोई ऐसा वीडियो लाएँ उसका भी नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो जी हाँ, यहाँ पर बता देते हैं, यदि आप tripod लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आप मेरी वीडियो देख लीजिए। मेरा जो भी अनुभव है तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको लाइव ओपन करके दिखाऊंगा tripod कैसा है कैसा नहीं है। तो वीडियो को कंटिन्यू देखना होगा। तो आइए सीधे चलते हैं पैकिंग की ओर। तो वहाँ पर सीधा हम पार्सल ओपन करते हैं और वहाँ पर आपको tripod की अनबॉक्सिंग देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर सीधे चलते हैं tripod की ओर। तो यहाँ पर देख सकते हैं पैकेज यही है मेरा। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ऑनलाइन परचेज किया था, तो यहाँ पर आ चुका है। सो यहाँ पर आपको दिखाई देगा इसका सब कुछ नाम वगैरह सब कुछ यहाँ पर देख सकते हैं। तो बट सीधा मैं इसको यहाँ से ओपन करता हूँ, तो इसको सीधा कट करता हूँ, तो ऊपर से यहाँ से सीधा इसको कट कर देता हूँ। सो यहाँ से देख सकते हैं सीधा ओपन हो चुका है। तो यहाँ से हम इसको ओपन करते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इसकी पैकिंग ऐसी दिखाई देगी। तो यहाँ पर जो कि देख सकते हैं, सो यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर ये सब मैं इसको निकाल के यहाँ से फेंक देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर जो मेरा tripod है, तो अंदर आप यहाँ पर देख सकते हैं एक मेरा बिल है, तो जो कि मैं यहाँ पर इसको साइड में रख देता हूँ। और उसके बाद अंदर यहाँ पर देख सकते हैं ये मेरा tripod है। जी हाँ, यहाँ पर इसकी लंबाई आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर यही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं Digitech light weight DV tripod OT. तो, तो यहाँ तो यहाँ पर मॉडल नंबर देख सकते हैं डी टी आर पाँच सौ पचास एल डब्ल्यू है। तो यही इसका मॉडल नंबर है। तो यहाँ से मैं सीधे से इसको पहले यहाँ से ओपन करता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा निकलेगा। उसके बाद ऐसा ओपन होगा, तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ ऐसा इसका पैकिंग है। तो उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक पॉलीथीन। तो जी हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं पन्नी मिल जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं पन्नी के अंदर हमारा tripod है। तो जी हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं। तो मैं यहाँ से पन्नी को हटा देता हूँ। सो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ से पन्नी को हटा दिया। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं एक बैग है जो कि आपको यहाँ पर कहीं भी टांग के ले जा सकते हैं ऐसे, तो आप कैरी करके कहीं भी ले जा सकते हैं। तो अब सीधा हम इसको ओपन करते हैं और ओपन करके इसको दिखाते हैं कि कैसा है tripod. तो यहाँ से मैंने ओपन कर दिया और सो ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बैग है। बैग को मैं साइड में रख देता हूँ। फिर से एक पॉलीथीन है, तो यहाँ से मैं इसको पॉलीथीन में से बाहर निकालता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि आपको इसे यूज कैसे करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छा होल्डिंग यहाँ पर दिए गए हैं। तो इसको आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, ये एडजस्ट करने के लिए है। अब बात करते हैं इसमें यहाँ पर देख सकते हैं, तो मैं यहाँ से पहले इसको टाइट कर देता हूँ, जो कि यहाँ पर काफ़ी फ्री दिख रहा है। तो यहाँ पर इसको टाइट करने के लिए साइड में दिए गए हैं, तो मैं इसको यहाँ से कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए अब ये मूव नहीं होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये टाइट हो चुका है। तो अब बात करते हैं यहाँ से आप इसको पकड़ सकते हैं, ऐसे इसका हैंडल है। तो यहाँ पर इसका लॉक है, जो कि मैं यहाँ से ओपन करने के बाद आप इसे अनलॉक कर देंगे तो ये ऊपर नीचे नहीं होगा। तो जी हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब बात करते हैं इसमें आप देख सकते हैं तीन लॉक है, यानी तीन। तो अब इसकी हाइट की बात करते हैं, हाइट है साढ़े पाँच फीट। तो मैं यहाँ पर अभी आपको पूरा ओपन करके दिखाता हूँ। सो यहाँ से ओपन करने के बाद हम सीधा इसको लॉक कर देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा लॉक हो चुका है। अब इसको यहाँ पर रखते हैं सामने और आपको इसकी हाइट दिखाते हैं। तो हाइट यहाँ पर देख सकते हैं मेरे लेवल में है तो एकदम, और इसमें से चाहे तो आप अभी और भी इसको ऊपर कर सकते हैं। तो इसको इसको और ज़्यादा ऊपर करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं एक हैंडल है। तो यहाँ पर आपको इसको क्या करना है, घुमाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं ऐसे घुमाएंगे तो यह ऊपर ऑटोमेटिक जाता जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ज़्यादा मुझे नहीं करना है। तो यहाँ पर हाइट मैं बताता हूँ, इसकी टोटल हाइट है साढ़े पाँच फीट। तो जी हाँ, मुझसे भी ज़्यादा लंबा है। तो मैं यहाँ से इसको नीचे कर देता हूँ। तो अब आपको क्या करना है, इसमें आपको कैमरा कैसे लगाना है, यानी अपना मोबाइल फ़ोन मोबाइल फ़ोन यानी मोबाइल होल्डर की बात करते हैं। तो एक ही मेरे पास मोबाइल होल्डर है जो कि मैंने ऑलरेडी लगा रखा है मोबाइल में, जिससे कि वीडियो शूट हो रहा है। तो मैं यहाँ पर नहीं लगा सकता। बाकी नेक्स्ट वीडियो में आपको बता देंगे कि इसमें फोल्डर कैसे लगाते हैं, यानी मोबाइल फ़ोन को पकड़ने के लिए कैसे लगाते हैं। सो यहाँ पर अब हम इसको सबसे पहले फोल्ड कर लेते हैं, यानी इसको बंद कर देते हैं। तो फटाफट हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। सो यहाँ से मैंने फोल्ड कर लिए। तो अब बात करते हैं मोबाइल फोल्डर कैसे इसमें लगाते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा, देख सकते हैं जो कि वाटर लेवल है। तो यहाँ पर आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पर आपको दिखा देते हैं कि यहाँ पर वाटर लेवल है। आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं ऊपर नीचे करके ऐसे, तो तो आपकी मर्जी से है। तो बट होल्डर सहित लगाते हैं तो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं ये लॉक है, तो आपको इसको यहाँ से ऐसे करके यानी पोर्ट्रेट मोड में कर लेना है। अब बात करते हैं मोबाइल फ़ोन लगाने के लिए। तो यहाँ पर इसको ऐसे करना है। तो यहाँ पर इसको ऐसे करके यहाँ पर जो इसका एक, तो यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर ऐसे करके ऐसे निकाल लेना है। तो अब यहाँ पर आपको एक रबड़ दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पर इसको प्रेस करके आपको अपना होल्डर कसना है और उसके बाद आपको यहाँ पर मोबाइल फ़ोन अटैच करना है। फिर आपको इसको इसमें ऐसे ही लगा देना है। तो मैं फ़िलहाल के लिए लगा देता हूँ क्योंकि मेरे पास एक ही मोबाइल फोल्डर है। तो यहाँ पर मैंने इसको लगा दिया। तो बस इस वीडियो में यही में यही बताना था कि मैंने tripod का अनबॉक्सिंग कर दिया।
सो इस वीडियो।
यदि आपको लेना है तो आप यही tripod लीजिए। और यह मेरा tripod पड़ा है तेरह सौ रुपये का, यानी एक रुपये कम तेरह सौ बारह सौ निन्यानवे का पड़ा है। और इसकी क्वालिटी की बात करते हैं तो यह एल्यूमिनियम का है और इसका जो कि कलर है ब्लैक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी साइन tripod है। तो यहाँ पर और काफ़ी मजबूत भी है, यह पाँच के जी तक वज़न उठा सकता है बहुत आसानी से। तो यहाँ पर मैंने यही परचेज किया है। तो यदि आपको लेना है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा।
आप वहां से बाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में यही बताना था। तो वीडियो संबंधित कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में ज़रूर पूछना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और वीडियो लेकर के। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।